अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। आज जो टॉपिक हम पढ़ने जा रहे हैं उस टॉपिक के अंदर हम ये देखेंगे कि अभी हम बहुत कुछ पढ़ चुके हैं कि टीचर्स को क्या क्या कुछ करना चाहिए, चाहे वो प्रिंट के साथ बच्चों के साथ बुक रीडिंग कर रही हों या वो ई बुक्स को इस्तेमाल कर रही हों। ई बुक के फ़ीचर्स अपनी जगह, ई बुक के अंदर जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है उसकी इंपॉर्टेंस अपनी जगह और उसकी अपनी इंटरेक्टिव जो क्वालिटीज़ हैं वो अपनी जगह। इसके बावजूद बहुत छोटे बच्चों के साथ टीचर्स का और पेरेंट्स का जिस तरीके से वो बच्चों के साथ इंटरेक्ट करते हैं, जिस तरीके से वो किताब पढ़ते हैं, जिस तरीके से किताब के जुमलों को फोकस करते हैं और बच्चों की इंगेजमेंट के लिए वो सवाल जवाब करते हैं, डायलॉग्स लेकर आते हैं और बच्चों को कमेंट्स करने की इजाज़त देते हैं, ये बहुत अहम चीज़ें हैं। और ये आपकी जो एक्चुअल रीडिंग एक्टिविटी है, चाहे वो ई बुक के थ्रू हो या किसी और चीज़ के थ्रू हो, आ, उसको इन्हेंस कर देती है। हमारे सामने एक An Example है, आज हम पहले वो An Example देखते हैं कि वो An Example क्या है। एक बहुत ही इंटरेस्टिंग रिसर्च स्टडी है। न्यूमैन ने, मर्चेंट ने 2022 में ये स्टडी की थी और हम इनके एब्स्ट्रैक्ट में पढ़ते हैं कि स्टडी क्या थी। सो, बुनियादी तौर पे आ, उनको ये पता था कि अगर टीचर जिस तरीके से बच्चों को फैसिलिटेट करते हैं शेयर रीडिंग में, उससे बच्चों की आ, जो ना सिर्फ टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करने की स्किल्स डेवलप होती हैं बल्कि उनकी रीडिंग स्किल्स भी बहुत डेवलप हो सकती हैं। तो ये केस स्टडी है इनकी। उसके अंदर उन्होंने इंग्लैंड की एक बहुत ही स्किल्ड टीचर को ऑब्ज़र्व किया कि वो बच्चों के साथ किस तरीके से मीनिंगफुल इंगेजमेंट करती हैं और उसमें क्या क्या चीज़ें वो इस्तेमाल करती हैं, ताकि वो हम भी सीख सकें कि वो क्या चीज़ें हैं। और उनकी इंटरेक्शन को इंटरेक्शन को उन्होंने ऑब्ज़र्व करने के बाद क्लासरूम में आ, उसको एक्सप्लेन किया है। सो, बुनियादी तौर पे इस इंटरेक्शन में जो इस केस स्टडी में मौजूद है, वो टीचर अपने बच्चों के साथ आ, एक ग्रुप में बैठी हुई हैं और वो एक कहानी पढ़ रही हैं और कहानी का नाम है थ्री लिटिल पिग्स और वो एक ऐप बुक के थ्रू पढ़ रही हैं, जिसका मतलब है वो ई बुक है। सो टीचर्स जो हैं वैरायटी ऑफ उसके अंदर फ्रेजेस इस्तेमाल कर चुकी हैं, वो रेपिटेशन ऑफ वर्ड्स इस्तेमाल कर रही हैं, वो सवाल जवाब भी बच्चों के साथ कर रही हैं, इस टेक्निक को भी इस्तेमाल कर रही हैं और बच्चों को वो एक पॉजिटिव एक्सपीरियंस दे रही हैं, जो उनका बात करने का तरीका है, बच्चों को इंगेज करने का, बच्चों के सवालों के जवाब देने का, आ, वो तमाम चीज़ें इसके अंदर ओवरऑल मौजूद हैं, जिसको अभी हम वन बाय वन देखेंगे कि वो कैसे इसको इंगेज कर रही हैं। उसके अलावा टीचर जो हैं बच्चों को सपोर्ट कर रही हैं टेक्निकली भी और उनकी स्केफोल्डिंग लर्निंग भी हो रही है। आप कैसे स्केफोल्ड कर रही हैं इसको हम देखेंगे कि वो क्या है और वो कैसे डिफरेंट है। आ, सबसे पहले टीचर एक वैरायटी ऑफ लिंग्विस्टिक इंटरेक्शन कर रही है बच्चों के साथ। आ, उसकी जो उनके साथ गुफ्तो शनीद है उसका ड्यूरेशन कोई दो तीन चार मिनट नहीं है, बल्कि वो उन्नीस मिनट की कन्वर्सेशन है, आ, जिसके अंदर टीचर बावाज़ बुलंद रीड अलाउड करके उनको कहानी पढ़ के सुना रही हैं ऐप के साथ। और वो कहानी है जी थ्री लिटिल पिग्स और इसके अंदर उनकी जो इंटरेक्शन है वो क्या है उसको अभी हम देखते हैं। उसके अंदर ना सिर्फ वो कहानी पढ़ रही हैं बल्कि वो उनके बिहेवियर को भी एक्सप्लेन कर रही हैं कि जो करेक्टर्स हैं इन करेक्टर्स की ट्रेट्स क्या हैं।
फादर की ट्रेट क्या हो सकती हैं, मदर की कॉमन ट्रेट्स क्या हो सकती हैं, अगर कोई उसके अंदर कैरेक्टर बुरा है तो उसकी कॉमन ट्रेट्स या नेचुरल ट्रेट्स क्या हैं और वो कैसे बिहेव करता है। उसके अलावा वो बार बार स्क्रीन के ऊपर मेंशन करके भी बता रही हैं, एनिमेशन भी दिखा रही हैं कि ये देखो ये ऐसे एनिमेट होता है। इसका मतलब है कि उसके इंटरेक्टिव फीचर्स जो हैं वो कंटेंट के साथ साथ यूज़ कर रही हैं। सो, जैसे कि जब उन्होंने कहा कि एक वुल्फ जो था फॉर एग्जांपल वो घर के अंदर घुस गया और उसने घर का दरवाज़ा तोड़ा, तो फिर उन्होंने वो एनिमेशन उनको करके भी दिखाई और उसके साउंड्स भी निकाल के दिखाए। आ, उसके बाद और क्या चीज़ें टीचर जो है लिंग्विस्टिक इंटरेक्शन हो रही थी उनकी। आ, उसके अलावा जो दूसरे करेक्टर थे जैसे कि उसके अंदर रैबिट्स थे, स्पाइडर थे, वो ये बताना चाह रही थी कि ये वुडलैंड्स में कैसे होते हैं, ये कैसे दिखते हैं, और स्टूडेंट जो हैं वो उसमें म्यूचुअली इन्वॉल्व थे, उनसे डिस्कशन कर रही थी। इसका मतलब है कि वो ही नहीं सिर्फ बता रही थी बच्चे, बल्कि बच्चों से भी सवालात कर रही थी, स्पेशली उन एनिमल्स या इंसेक्ट्स के बारे में जो कॉमनली बच्चों ने देखे हुए हैं। आ, उसके अलावा ई बुक फीचर पे उनका बच्चों का वो पर्सनल इंटरेस्ट देख रही थी कि वो क्या है, आ, बच्चे क्या चीज़ें इस्तेमाल करना चाह रहे हैं। मिसाल के तौर पे एक स्टूडेंट थी लिली, आ, उसने चाहा कि वो ई बुक के कुछ फ़ीचर्स को इस्तेमाल करे, तो टीचर ने उन्हें वो फ़ीचर्स इस्तेमाल करने दिए। ये नहीं बताया कि आप ये फ़ीचर इस्तेमाल ना करो या ये फ़ीचर इस्तेमाल ना करो, जो फ़ीचर वो इस्तेमाल करना चाहती थी वो फ़ीचर बच्ची को इस्तेमाल करने दिया। इससे पता चलता है कि बच्चे बहुत ही कंफर्टेबल थे टीचर के साथ और टीचर उन्हें सपोर्ट कर रही थी। कुछ इंस्ट्रक्शनल टेक्निक्स को अगर हम स्ट्रीमलाइन कर लें तो हमारे सामने ये आती हैं। Teacher and child use of words, वो एक स्पेसिफिक वर्ड्स को बार बार रिपीट कर रही थी। ऑफ कोर्स वो ये वो वर्ड्स होंगे जो बच्चों को सिखाना चाह रही हैं। वर्ड रिपीटिशन थी, टीचर के सवालात करने का अंदाज़ था। उसके अलावा उनकी टाइप्स ऑफ स्केफोल्डिंग टेक्निक्स थी जिसके अंदर कॉग्निटिव स्केफोल्डिंग भी थी और उसके अंदर टेक्निकल स्केफोल्डिंग भी थी। और इंस्ट्रक्शनल टेक्निक्स के अंदर ये क्या चीज़ें हैं हम इनको एक दफ़ा गो थ्रू कर लेते हैं। आ, जब हम बच्चे को ये चाहते हैं कि वो जो टेक्स्ट के अंदर चीज़ें लिखी हुई हैं, कंटेंट जो लिखा हुआ है वो उसको अंडरस्टैंड करे और डिस्कशन करे और उसके बारे में सोचे, और जब हम उससे रिपीटेड क्वेश्चन करते हैं या उससे रिलेटेड क्वेश्चन करते हैं उस और उससे जो रिलेटेड वर्ड्स हैं उनको बार बार रिपीट करते हैं, तो हम कहते हैं कॉग्निटिव स्केफोल्डिंग। हम बच्चों को सोचने पे मजबूर कर रहे हैं कंटेंट पे। आ, इसी तरीके से टेक्निकल स्केफोल्डिंग वो तरीक़ेकार होता है जिसके अंदर हम कुछ ऐसे फीचर्स होते हैं जो बच्चों को सिखाना चाह रहे होते हैं बुक्स के अंदर या ग्रामर के अंदर और लैंग्वेज के अंदर जो टेक्निकलिटी से रिलेटेड होते हैं, और बच्चों को हम आ, उस तरफ बार बार लेकर आते हैं या पिन पॉइंट करते हैं। और अफेक्टिव स्केफोल्डिंग होती है हमारी पॉजिटिव फीडबैक कि हम कितने अच्छे तरीके से बच्चों को अप्रिशिएट करते हैं। फॉर एग्जांपल बच्चे कोई इंटरेस्टिंग क्वेश्चन करते हैं तो आप उन्हें कैसे जवाब देते हैं कि wow it's a very very good question, आपने बहुत अच्छा सवाल किया। सो, ये जो तरीक़ेकार है इससे बच्चों को एक इत्मीनान मिलता है, कॉन्फिडेंस आता है और फिर वो मज़ीद सोचते हैं और इस कॉन्फिडेंस में वो और बेहतर सवाल कर सकते हैं और अच्छी डिस्कशन में वो पार्टिसिपेट कर सकते हैं। सो, ये हमारे सामने एक बेहतरीन An Example है जिसके थ्रू हम ई बुक्स को बेहतरीन तरीके से बच्चों के साथ पढ़ सकते हैं।